Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे फिफ्थ स्टैंडर्ड का EVS 1 lesson number 23 infectious diseases and how to prevent them, इस लेसन के क्वेश्चन एंड आंसर। लेसन का एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है स्टूडेंट, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल पे आपको स्टैंडर्ड फिफ्थ के EVS 1, EVS 2, maths, English के भी वीडियो मिलेंगे और EVS 1 के सारे लेसन के वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो चलिए आज हम क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 आपको दिया है student, what's the solution? You are hungry but the food has been left uncovered. कि आपको ज़ोर की भूख लगी हुई है लेकिन जो खाना है वो अनकवर्ड है। अनकवर्ड मतलब उसे ढका नहीं है, तो फिर आप क्या करोगे? व्हाट्स द सॉल्यूशन, इसके ऊपर सॉल्यूशन क्या होगा? तो answer is heating kills all the disease germs present in food. तो इससे क्या होता है, देखिए जो फूड है उसे अगर हम हीट करते हैं मतलब गर्म करते हैं तो उससे क्या होता है कि उसमें जो प्रेजेंट होंगे डिसीज जर्म जो होते हैं, डिसीज फैलाने वाले जो जर्म्स प्रेजेंट होंगे वो किल हो जाएंगे, मतलब मर जाएंगे। So if food is uncovered then we should heat the food. तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, अगर फूड अनकवर्ड है तो उसे हमें गर्म करना चाहिए। Eating warm food is always good for health. तो वार्म फूड मीन्स क्या, गर्म खाना। हम लोग जैसे ही मम्मी, अ, खाना बनाती है तो गर्म खाना हम अगर खाते हैं तो वो हमारे हेल्थ के लिए अच्छा होता है। ऐसे नहीं कि आज खाना बनाया फिर रात का खाना बचा हुआ है तो अगर दूसरे दिन हम खाएंगे तो उससे क्या होता है, चांसेस होता है फूड पॉइजनिंग वगैरह या फिर खाना ख़राब भी हो सकता है। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए कि अगर अनकवर्ड फूड है या फिर ज़्यादा समय से रखा हुआ है तो उसे हमें गर्म करना चाहिए, जिससे क्या होगा कि जो, अ, डिसीज़ फैलाने वाले जर्म्स उसमें अगर प्रेजेंट है तो वो किल हो जाएंगे, मर जाएंगे। नेक्स्ट हमें दिया है question number 2, use your brain power, जिसमें क्वेश्चन आपको दिया है which method of preventing the breeding of mosquitoes will you recommend for your surrounding, not allowing water to stagnate और spraying insecticide on the water and why. तो देखिए स्टूडेंट, पहले क्वेश्चन को समझिए कि क्वेश्चन आपको क्या दिया है कि यहाँ पे दो मेथड्स है कि आपको क्या करना है कि आपके घर के सराउंडिंग में स्टैग्नेट वाटर मीन्स क्या, जमा हुआ पानी जो होता है, जैसे कि गड्ढे वगैरह है या फिर गटर वगैरह है, तो वहाँ पे अगर पानी जमा हो रहा है तो वहाँ पे मॉस्किटो, ब्रीडिंग ऑफ मॉस्किटोज मतलब मॉस्किटोज की संख्या बढ़ती है। तो ऐसे में आप क्या करोगे कि पानी जो स्टैग्नेट वाटर है उसे बिल्कुल अलाउ नहीं करना है, पानी जमा नहीं रखने देना है। और दूसरी चीज़ है कि स्प्रेइंग इंसेक्टिसाइड्स, अगर मॉस्किटोज की संख्या बढ़ चुकी है तो ऐसे वाटर के ऊपर हम क्या करेंगे, इंसेक्टिसाइड्स को स्प्रे करेंगे, जिसके कारण जो है मॉस्किटो वहाँ पे नहीं रहेंगे। तो आप कौन सा मेथड चूज़ करोगे ये आपको दिया है, एंड वाई। अगर आप कोई मेथड चूज़ भी करते हो, सिलेक्ट करते हो तो क्यों करोगे, तो ये आपको क्वेश्चन दिया है। तो आंसर आएगा not to allow water to stagnate, this is better method for preventing breeding of mosquitoes. तो देखिए मॉस्किटोज़ की संख्या बढ़ने के बाद अगर हम इंसेक्टिसाइड स्प्रे करेंगे, इससे बेटर क्या होगा कि हमारे आसपास में बेवजह अगर पानी जमा हो रहा है तो उससे हमें बचना है, वो हमें अलो नहीं करना है वहाँ पे, कि कुछ तो ऐसा करिए कि जिसके कारण जो है पानी जमा नहीं रहेगा।
However, if there are gutters in the surrounding area, then spraying insecticide on water will be recommended to kill the mosquitoes. अगर आसपास के एरिया में, अ, गटर्स, अगर खुली गटर्स है, नालियाँ है, तो क्या कर सकते हैं कि ऐसे पानी के ऊपर अगर इंसेक्टिसाइड्स को स्प्रे किया जाता है तो उससे क्या होगा कि मॉस्किटो जो है वो किल हो जाएंगे। Therefore both the methods need to be applied sometimes. तो कभी-कभी क्या होता है, इसमें से एक भी मेथड हम चूज़ कर सकते हैं या फिर दोनों भी मेथड्स हमें करनी ही पड़ती है कि एक तो वाटर हमें जमा ही नहीं रखना है, जैसे कोई, अ, टूटे फूटे बर्तन है या फिर कुछ सामान ऐसे रखा हुआ है बाहर, बाहर कि जिसमें पानी जमा होगा या फिर कुछ गड्ढे बने हुए हैं रोड के ऊपर जिसमें पानी जमा हो रहा है, तो वो हमें नहीं होने देना है। और दूसरी मेथड क्या है कि अगर गटर्स वगैरह है या फिर कोई ऐसी चीज़ें हैं कि जहाँ पे पानी जमा हो रहा है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, अ, जो इंसेक्टिसाइड्स होते हैं उनको स्प्रेड कर सकते हैं कि जिसके कारण क्या होगा कि जो मॉस्किटोज़ है उनकी संख्या नहीं बढ़ेगी और सारे जो है किल हो जाएंगे और जो फिर मॉस्किटो से बढ़ने वाले डिसीजेस है वो स्प्रेड नहीं हो पाएंगे। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, समटाइम्स दोनों भी मेथड्स हमें यूज़ करनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है what happens when there is an epidemic of disease. तो एपिडेमिक डिसीज़ क्या होता है ये भी हमें पता होना चाहिए। तो एपिडेमिक डिसीज जो होते हैं उसके बाद क्या हो सकता है ये हमें यहाँ पे क्वेश्चन दिया है कि what happens when there is an epidemic of disease. तो आंसर है when many people in one area get the same infectious disease at the same time we say there is an epidemic of the disease. तो सबसे पहले ये देखिए स्टूडेंट कि एपिडेमिक डिसीज़ क्या होता है कि एक ही एरिया के जो सारे लोग हैं उनमें एक ही तरीके का Infectious diseases अगर हमें दिख रहे हैं तो हम लोग कह सकते हैं epidemic of the disease. During an epidemic, air and water gets contaminated with the disease germs and the disease spread rapidly. तो एपिडेमिक डिसीज क्यों होते हैं, ये, अ, क्या करते हैं, जो मीडियम होते हैं जैसे कि एयर है, वाटर है, इनके कारण क्या होता है ये जल्दी स्प्रेड होता है क्योंकि वो कंटेमिनेट हो जाते हैं। एयर जो डिसीज पर्सन है उनके कारण, अ, ये क्या होगा, एयर है, वाटर है, ये कंटेमिनेटेड हो जाता है, जिसके कारण फिर जो डिसीज जो जर्म्स होते हैं वो रैपिडली फैलते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका इन्फेक्शन होता है। To control the epidemic we need to maintain hygiene and clean surroundings. तो ऐसे अगर एपिडेमिक डिसीज जो आते हैं तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, ऐसे एपिडेमिक डिसीज़ को कंट्रोल करने के लिए हम सिर्फ हमारे हाइजीन और क्लीन, अ, क्लीनलीनेस को अगर रखते हैं तो उससे हम बच सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हमारा घर है, घर के अराउंड जो भी एरिया है उसे अगर हम क्लीन करते हैं, हाइजीन मेंटेन करते हैं तो ऐसे एपिडेमिक डिसीज से हम लोग बच सकते हैं। नेक्स्ट हमें दिया है second one, what is an infectious disease, कि Infectious disease क्या होता है। Answer is when disease spread from one person to another person they are called infectious diseases. तो ऐसे डिसीजेस, ऐसी बीमारियां जो स्प्रेड होती है एक पर्सन से दूसरे पर्सन में। तो देखिए क्या होता है, कई बार, अ, एक डिसीज़ अगर किसी पर्सन को है वो किसी और के कांटेक्ट में अगर आ जाता है तो उस इंसान को भी वही डिसीज़ हो सकता है। तो ऐसे जो डिसीजेस है या फिर ऐसी बीमारियाँ हैं उन्हें Infectious disease कहा जाता है।
नेक्स्ट वन दिया है आपको what are the mediums of the spread of diseases. तो जो बीमारियाँ होती है, जो डिसीज़ होते हैं, उनके मीडियम क्या होते हैं, मतलब किसके थ्रू वो फैलते हैं। तो answer is diseases spread through medium like a food, water, air and insect bite. तो डिसीजेस मोस्टली स्प्रेड होने के कौन से मीडियम में, कौन से माध्यम से स्प्रेड होते हैं, जैसे कि खाना है, पानी है, हवा है या फिर इंसेक्ट बाइट। जैसे कि देखिए मॉस्किटोज होते हैं जिनके काटने से हमें मलेरिया, टाइफाइड हो सकता है, तो इंसेक्ट बाइट भी आएगा और हमारा खाना, पानी, एयर अगर उसमें कंटेमिनेटेड है, डिसीजेस जो जर्म्स है वो प्रेजेंट है, तो उसके कारण भी हमें डिसीज़ हो सकता है। And some time it also spread by coming in direct contact with the disease person. जैसे कि हमने देखा Infectious diseases, तो उसमें मोस्टली क्या होता है कि डायरेक्ट अगर हम लोग डिसीज पर्सन के कांटेक्ट में आते हैं तो फिर भी हमें डिसीज़ हो सकते हैं। तो ये कुछ माध्यम हैं जिनके कारण डिसीज़ स्प्रेड होते हैं। नेक्स्ट हमें दिया है what is vaccination. तो वैक्सीनेशन का नाम आपने सुना होगा, जो हमें लस वगैरह दी जाती है, डोज हम जिसे कहते हैं कि छोटे बच्चों को वैक्सीन दिया जाता है, तो वही है what is vaccination. तो आंसर है when a person is giving a vaccine against a specific disease it develops resistance to the disease. This process of giving vaccine is called vaccination. तो वैक्सीनेशन क्या होता है, देखिए स्टूडेंट कि किसी डिसीज़ के अगेंस्ट लड़ने के लिए हमें कोई वैक्सीन दिया जाता है, कोई लस, कोई दवाई दी जाती है, जिसके कारण हमारे बॉडी में रेजिस्टेंस मतलब उस डिसीज़ के खिलाफ लड़ने की ताकत बन जाती है। तो उस वैक्सीन को कहा जाता है, जो प्रोसेस होती है कि वैक्सीन देने की, उसे वैक्सीनेशन कहा जाता है। जैसे कि आपने सुना होगा छोटे बच्चे जो होते हैं उन्हें हर एक महीने दो तीन चार महीने के बाद क्या किया जाता है, कंटिन्यूस पीरियड के बाद, एक पर्टिकुलर पीरियड के बाद उन्हें क्या दिया जाता है, वैक्सीन दिया जाता है। तो वही जो पूरी प्रोसेस होती है उसे कहा जाता है वैक्सीनेशन। नेक्स्ट आपको दिया है क्वेश्चन नंबर फोर, ट्रू और फॉल्स, जिसमें फर्स्ट आपको दिया है intestinal diseases spread through air. तो इसका आंसर आएगा फॉल्स। लेकिन आंसर फॉल्स क्यों आएगा, देखिए इंटेस्टिनल मतलब जो पेट की बीमारियां होती है, तो ये किस तरीके से हो सकती है, अगर हम लोग कंटेमिनेटेड फूड खा लेते हैं तो उसके कारण होगा, तो एयर के थ्रू तो नहीं होगा, ये स्प्रेड होगा थ्रू फूड। तो यहाँ पे आपको क्या दिया है, intestinal diseases spread through air, तो आंसर आएगा फॉल्स। तो इसका रीज़न भी मैंने बता दिया। सेकेंड वन है some diseases are cause by the anger of gods. तो यहाँ पे आपको दिया है कि कुछ डिसीजेज जो है एंगर ऑफ गॉड्स मतलब भगवान के क्रोध के कारण या फिर भगवान का कोप हो जाता है उसके कारण हमें डिसीजेस होते हैं। तो ये आंसर क्या आएगा, हमारा स्टेटमेंट क्या आएगा, फॉल्स आएगा, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होता है। जो डिसीज़ फैलाने वाले जर्म्स होते हैं वो अगर हमारे बॉडी में चले जाते हैं तभी हमें डिसीज़ होते हैं। नेक्स्ट वन आपको दिया है make a list of the vaccination given to a new born baby. तो जो नवजात बेबी होते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं, उन्हें कौन से वैक्सीनेशन वैक्सीन दिया जाता है। तो देखिए फर्स्ट कॉलम में आपको दिया है वैक्सीन गिवन, मतलब वैक्सीन के नाम दिए हैं। तो जिसमें आपको दिया है BCG vaccine, hepa B, oral polio, triple vaccine. तो ये नाम आपने कभी सुने होंगे। और बीसीजी वैक्सीन जो दिया जाता है, disease against which it is given. Second column आपको दिख रहा है कि कौन से डिसीज़ के अगेंस्ट लड़ने के लिए आपको दिया जाता है। तो बीसीजी वैक्सीन दिया जाता है अगेंस्ट ट्यूबरक्यूलोसिस, टीबी आपने सुना होगा, तो ट्यूबरक्यूलोसिस ये पूरा नाम है उसका। Age of the newborn baby when it is given, third column आपको दिख रहा है, उसमें दिया है कि कब दिया जाता है बेबी को। Within fifteen days after baby is just born, जब पंद्रह दिन का छोटा बेबी, जब छोटा बेबी हो जाता है तो पंद्रह दिन के अंदर ही बीसीजी की वैक्सीन दी जाती है। नेक्स्ट है हेपा बी, तो ये कौन से डिसीज़ के अगेंस्ट दिया जाता है? Jaundice cause by hepatitis B virus, तो उसके अगेंस्ट दिया जाता है। एंड कब दिया जाता है? As soon as the baby is born, जैसे ही बेबी हो जाता है तो उसके बाद ही तुरंत ही वैक्सीन दिया जाता है। ओरल पोलियो, ये तो आपने सुना होगा, जो आ, मतलब एक दिन का बच्चा और पाँच साल तक उसे दिया जाता है। तो अगेंस्ट पोलियो, पोलियो के खिलाफ लड़ने के लिए दिया जाता है पोलियो। और कब दिया जाता है? विद इन टू वीक्स। तो ये पर्टिकुलर टाइम के बाद ये कंटिन्यू होता है, ये बूस्टर वैक्सीन होता है कि ये अगेन एंड अगेन दिया जाता है। Triple vaccine against diphtheria, whooping cough and tetanus, तो ये ट्रिपल वैक्सीन मतलब तीन जो डिसीज़ होते हैं उनके खिलाफ लड़ने के लिए दिया जाता है। और कब दिया जाता है? Within sorry after six weeks babies born, baby जब बॉर्न हो जाएगा तो उसके सिक्स वीक्स के बाद उन्हें दिया जाता है। तो और भी कुछ है यहाँ पे मैंने कुछ आपको दिए हैं, इनको आपको ध्यान से देखना है कि कौन से वैक्सीन है, किसके खिलाफ उन्हें दिया जाता है और कब दिया जाता है। नेक्स्ट आपको दिया है classify the diseases that spread through food, through water and through air. जैसे कि हमने देखा था कि डिसीज स्प्रेड होने के माध्यम कौन से होते हैं या फिर कौन से तरीके से वो स्प्रेड होते हैं, जैसे कि फूड, कंटेमिनेटेड फूड खाने से, कंटेमिनेटेड वाटर पीने से और एयर अगर कंटेमिनेटेड तो उसके कारण भी हो सकता है। तो फर्स्ट कॉलम में आपको दिया है थ्रू फूड कि अगर कंटेमिनेटेड फूड आप खाते हो, कंटेमिनेटेड का मीनिंग होता है कि जिसमें जर्म्स प्रेजेंट है, खराब खाना हम जिसे कह सकते हैं, तो उसके कारण कौन से होते हैं? टाइफाइड हो सकता है, cholera, jaundice, gastro and diarrhoea, ये बीमारियां हो सकती है। नेक्स्ट कॉलम में आपको दिया है थ्रू वाटर कि अगर वाटर खराब है वो अगर आप पीते हो तो कौन से डिसीज होंगे? Typhoid, cholera, jaundice and diarrhoea. Next दिया है थ्रू एयर कि एयर अगर ख़राब है, कंटेमिनेटेड है, उसके कारण कौन से डिसीज हो सकते हैं? तो tuberculosis means TB, diphtheria, conjunctivitis, chicken pox. तो इसमें से कुछ नाम तो आपने सुने होंगे। तो ये डिसीजेस किसके कारण होते हैं ये आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा। तीनों मीडियम के जो भी डिसीजेस है मैंने कॉलम में आपको दिए हैं।
नेक्स्ट आपको दिया है question number six, give reasons, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है when there is an epidemic of cholera we should boil water before drinking. तो देखिए अगर कॉलेरा के साथ आती है, एपिडेमिक ऑफ एपिडेमिक मीन्स क्या, साथ आ जाना, तो यहाँ पे कॉलेरा के अगर साथ है, हर जगह पे कॉलेरा के पेशेंट हमें मिल रहे हैं, तो ऐसे में हमें पानी जो है गर्म करके पीना चाहिए। तो क्यों, इसका रीज़न हमें देना है। तो answer is sometimes water gets mixed with faeces a person who is suffering from the cholera and it gets contaminated. तो मोस्टली क्या होता है, देखिए गाँव साइड में जहाँ पे पानी की जगह होती है उसी साइड में लोग क्या करते हैं, वहाँ पे जाते हैं टॉयलेट वगैरह के लिए। तो वहाँ पे क्या हो सकता है, मोस्टली चांसेस क्या होते हैं कि पर्सन जो कॉलेरा पेशेंट है उसके फीसेस पानी में मिक्स होने के कारण वो पानी कंटामिनेटेड हो जाएगा और ऐसा पानी अगर लोग पीते हैं तो उससे क्या होगा, कॉलेरा हो सकता है। When people drink is contaminated water and epidemic of cholera spread. तो देखिए अगर कोई पानी का सोर्स है, जैसे कि अगर डैम है या फिर रिवर है या फिर कोई भी पानी का सोर्स है, वहाँ पे अगर इस तरीके से, अ, कंटामिनेटेड वाटर हो जाएगा, वो सारे लोग पियेंगे, वो कंटामिनेटेड वाटर जो है सारे लोग पियेंगे, तो वो कॉलेरा जो है ईजिली स्प्रेड हो जाएगा सारे लोगों में। Boiling the water kills the germs causing the disease. तो ऐसे में क्या होता है कि अगर हम पानी को उबालते हैं, बॉईल करना मतलब उबालना, अगर पानी को अगर हम उबालेंगे तो उससे क्या होता है, जो जर्म्स प्रेजेंट है पानी में वो क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, जो कि कॉलेरा, अ, हमें कॉलेरा की बीमारी हो सकती है, वो जर्म प्रेजेंट है वो तो मर जाएंगे बॉईल करने के बाद। Therefore during an epidemic of cholera one should boil water and drink. तो इसीलिए देखिए बारिश में, बारिश के दिन जब होते हैं ना मोस्टली उस टाइम पानी ख़राब आता है, तो हम लोग क्या करते हैं, पानी को बॉईल करके ही पीते हैं, क्योंकि ख़राब पानी में क्या होता है, अ, कई सारे जर्म्स प्रेजेंट होते हैं जिसके कारण बीमारियां काफ़ी तेज़ी से फैलती है। तो उस टाइम हम लोग क्या करते हैं, पानी को बॉईल करके पीते हैं। तो उसी तरीके से जब कॉलेरा के साथ चल रही होती है तो हमें क्या करना चाहिए, पानी को उबाल कर ही पीना चाहिए। नेक्स्ट आपको दिया है we should not allow puddles of water to stand in our surrounding. Puddles का मीनिंग होता है छोटे-छोटे जो गड्ढे होते हैं जिसमें पानी जमा हो जाता है बारिश में, तो उन्हें हमारे सराउंडिंग में नहीं होने देना चाहिए। तो क्यों, तो इसका रीज़न हमें देना है। When water stagnate in surrounding, number of mosquitoes increase, mosquitoes bite spread malaria germs and people suffer from malaria. तो देखिए स्टूडेंट फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे क्या दिया है कि अगर हमारे सराउंडिंग में वाटर स्टैग्नेट मतलब जमा हो रहा है, पडल्स मतलब जो छोटे गड्ढे हैं उसमें अगर पानी जमा है तो उससे क्या होगा, नंबर ऑफ मॉस्किटोज इंक्रीज होते जाएंगे और मॉस्किटो बाइट के कारण मलेरिया फैलता है, ये भी हमें पता है। तो इसके कारण क्या हो सकता है, कई सारे लोगों को मलेरिया हो सकता है। तो to prevent mosquitoes from breeding we should not allow puddle of, uh, water to stand in our surrounding. तो इसके लिए मॉस्किटोज़ की संख्या नहीं बढ़ने देनी है और लोगों में मलेरिया नहीं होना चाहिए। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हमारे सराउंडिंग में ऐसे गड्ढे जहाँ पे पानी जमा होगा उन्हें अलाउ नहीं करना।